दोस्तों नमस्कार, कक्षा ग्यारहवीं वालों का राजनीति विज्ञान का वायरल पेपर आ चुका है दोस्तों। जल्दी से आप देख लीजिए, सारे प्रश्न प्रश्न में बता रहा हूँ और इन प्रश्नों का आप स्क्रीनशॉट ले लेना फटाफट और जल्दी से उत्तर कंप्लीट कर लेना और अपनी एग्जाम देने चले जाना। सारे क्वेश्चन बनेंगे दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो देखो आप प्रश्न आपका, ये संविधान एक है, क्या है? भारत का संविधान कैसा है? तो लिखित और निर्मित संविधान है, ठीक है। लिखित या अलिखित नियमों के संकलन को क्या कहते हैं? लिखित और अलिखित नियमों के संकलन को क्या कहते हैं? तो याद रखना उसको अपन कहते हैं संविधान, ठीक है। संविधान का उद्देश्य प्रस्ताव किसने पारित किया था? चार ऑप्शन है आपके, चार ऑप्शन में आपको बता देना है करेक्ट आंसर, ठीक है। संविधान कब लागू हुआ? भारत का संविधान कब लागू हुआ? सभी को मालूम है कब लागू हुआ, छब्बीस जनवरी 1950 को, ठीक है। भारत का संविधान कब पारित किया गया? तो इसमें आएगा आपका हम्म, चार ऑप्शन देख ले और उत्तर करना जल्दी से, कब पारित किया गया। बयालीसवां संशोधन बताना है इसमें। इसके बाद में ये देखिए हमारे संविधान में राजनीति निर्देश किस किससे लिए गए, कौन से किससे लिए गए हैं, भारतीय संविधान सभा की बैठक कब हुई थी। और उसके बाद में अगला प्रश्न ये रहेगा आप लोगों का, दल विरोधी कानून संविधान, ये इस, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लें, स्क्रीनशॉट लेके इनके आंसर कंप्लीट करना एक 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 के, ठीक है। मैं क्योंकि सारा पेपर बताना है, समय ज़्यादा लग जाएगा अगर मान लीजिए मैं इसमें आंसर बताने लग गया तो। ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दसवां प्रश्न, भारत के संविधान का दर्शन कैसे हुआ। ग्यारहवां है, भारतीय संविधान में वर्तमान में कितनी अनुसूचियाँ हैं, ठीक है। और बारहवां प्रश्न है, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने पारित किया था और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष काय के थे। एक वाक्य में आपको उत्तर देना है, एक वाक्य वाले उत्तर देख लीजिए। संविधान की प्रस्तावना से क्या अभिप्राय है, भारत को समाजवादी राज्य क्यों कहा जाता है, राष्ट्र की बुनियादी पहचान क्या होता है और भारतीय संविधान में बनने में कितना वक्त लगा। इसके बाद में ये देखिए, संविधान एक को नई पहचान देता है, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी ये बताना है और अंतिम रूप से पारित भारतीय संविधान पर सदस्यों ने हस्ताक्षर कब किए और लास्ट वाला है संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे। अब हम बात करते हैं अगले प्रश्नों की। चलिए आप इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, भारत के नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार दिए गए हैं, संपत्ति के अधिकार को किस संविधान द्वारा हटा दिया गया है, ठीक है। और इसके बाद में एक वाक्य में उत्तर, दक्षिण अफ्रीका का संविधान कब लागू हुआ, और ये आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आ चुके हैं, ठीक है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में देख लीजिए आप ये सारे, निवारक नज़रबंदी क्या है, भारतीय संविधान में समता वाला, ये मौलिक अधिकार वाले राष्ट्र मानव अधिकार, जल्दी से स्क्रीनशॉट लेके कंप्लीट कर लेना, ठीक है। अब मैं बता रहा हूँ आपको और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसी के।
देखिए दोस्तों, ये और भी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये अलग अलग ज़िले के पेपर अलग अलग बने हैं, इसलिए थोड़े इधर उधर होंगे ना, तो इसमें मैं पहले ही बता दूं कि ये कोई गारंटी नहीं है कि ये यही पूरा पूरा छप जाए। आपको मैं सभी प्रदेशों से जो जो पेपर मेरे पास में मतलब प्राप्त हुए हैं उसमें से निचोड़ मैंने बनाया है। और इसके अलावा एक और बात समझना कि अलग अलग ज़िले के पेपर अलग अलग बनते हैं, ठीक है। संघ की समस्त कार्यपालिका शक्ति वाला देख लेना, भारत के उपराष्ट्रपति कार्यकाल कितना होता है ये देख लेना, और केंद्रीय मंत्री परिषद का प्रधान कौन होता है ये आप देख लेना। और इसके बाद में अगला देख लीजिए, व्यक्ति पर बाहरी प्रतिबंधों का अभाव क्या कहलाता है, क्या कहलाता है? तो प्रतिबंधों का अभाव अगर मान लीजिए वो रहता है तो वो आपको बताना है क्या कहलाता है, ठीक है। इसके बाद में स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूँगा, किसने कहा था, चार ऑप्शन में से आपको बता देना है, ठीक है। और ये लघु उत्तरीय प्रश्न देख लीजिए, कार्यपालिका कितने प्रकार की होती है लिखना है, संसदीय कार्यपालिका का अर्थ लिखना है, स्थायी कार्यपालिका नौकरशाही से तात्पर्य बताना है, राष्ट्रपति बने तो कोई दो योग्यताएं लिखना है, और नौकरशाही पर संक्षिप्त लेख। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न ये देख लीजिए आप, कार्यपालिका संबंधित दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपके हैं ये ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कार्यपालिका का मुख्य कार्य, कार्यपालिका के दो प्रकार और प्रधानमंत्री के चार कार्य, और राष्ट्रपति के विशेषाधिकार और कार्यपालिका किसे कहते हैं, ठीक है। ये आपका मुख्य मुख्य प्रश्न मैंने आपको बता दिए हैं।